जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Birbal Swami पर। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आरपीएफ रेलवे सुरक्षा बल के बारे में। नोटिफिकेशन कब तक आएगा इसका, किस किस पे ये पोस्ट रहने वाली है। दोस्तों, ये सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के पदों पे ये वैकेंसी रहने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों, रेलवे पुलिस की संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ सब कुछ समझ में आ जाएगा, मिलने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों, योग्यता की बात करें तो कांस्टेबल के लिए आपकी दसवीं बारहवीं पास होना चाहिए और सब इंस्पेक्टर के एसआई के लिए आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए दोस्तों, तभी आप आरपीएफ के अंदर फॉर्म फिल कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों, आयु सीमा की बात करें तो इसके अंदर आपकी आयु सीमा न्यूनतम 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु आपकी 25 वर्ष होनी चाहिए दोस्तों। और कैटेगरी के अनुसार आपको आयु में छूट भी मिलेगी दोस्तों। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि जो आरपीएफ की ये न्यू वैकेंसी 2022 और 23 के अंदर आने वाली है, इसके अंदर पदों की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर 9500 पदों पे ये वैकेंसी रहने वाली है दोस्तों। और ऐसा ही और कांस्टेबल दोनों ही पदों के लिए यहाँ पे फॉर्म फिल किए जाएंगे। आप चाहो तो दोनों फॉर्म भी फिल कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि ये वैकेंसी चार साल बाद फिर से आएगी। क्योंकि दोस्तों 2019 में आरपीएफ की वैकेंसी देखने को मिली थी, उसके बाद अब 2022-23 में ये वैकेंसी देखने को मिलेगी दोस्तों। तो दोस्तों, आप भी चाहो तो इसके अंदर फॉर्म फिल कर सकते हो। अभी दोस्तों नोटिस के अनुसार ये बताया जा रहा है कि इसके आवेदन नवंबर या दिसंबर माह के अंदर करवा दिए जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, अभी एग्ज़ाम फॉर्म डेट को लेकर कुछ कहा नहीं जा सकता दोस्तों। तो दोस्तों, जब भी एक ऑनलाइन आवेदन की तिथि डाल दी जाएगी तो मैं आपको सूचित कर दूंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी कोई नई अपडेट आएगी तो आपको सबसे पहले देखने को हमारे चैनल पे मिलेगी। जय हिंद।